में आपका स्वागत है। आज हम आए हैं Bombay press के ऑफिस में। हमारे साथ आप देख सकते हैं Bombay press के चीफ एडिटर शराफत खान साहब। यहाँ आने का मकसद ये है कि पिछली यादें इनको याद आ गई हैं। अंडरवर्ल्ड में तो काफ़ी लोग गुजरे हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे PATHAN COMPANY की, जिसके बारे में हमें हमारे चीफ एडिटर शराफत खान साहब बताएंगे कि किस तरीके से वो दौर था और आज का दौर है। Bombay press में आपका स्वागत है सर। क्या कहेंगे पिछले अंडरवर्ल्ड के बारे में और आपके इस अंडरवर्ल्ड के बारे में?
देखिए, जहाँ तक अंडरवर्ल्ड का ताल्लुक़ है, बहुत सारे गैंग बम्बई में पैदा हुए, उन्होंने अपने अपने वक्त में राज भी किया और आज भी उनका राज ख़त्म करने में पुलिस ने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। आज अंडरवर्ल्ड का भले ही नाम ना हो, लेकिन उनके वाक़यात, उनकी बातें कोई आम आदमी ना पुलिस कोई नहीं भुला सकता।
अच्छा, देखा गया है कि अंडरवर्ल्ड में पहले लोग काफ़ी मशवरा या कोई भी चीज़ उनका अगर कोई अटकती थी, कोई काम होता था तो उसके लिए वो जाया करते थे, तो किस तरीके से वो मसलों को हल किया करते थे?
अगर इस बारे में ये कहा जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा कि जिस तरह से अदालतें काम करती हैं, कोर्ट काम करती है, इसी तरह से अंडरवर्ल्ड की अपनी अदालतें होती थी, अपनी कोर्ट होती थी। दूसरी कोर्ट में, सरकारी कोर्ट में या सरकार, सरकारी अदालतों में तो ये होता था कि बरसों निकल जाते थे एक मामले को, एक केस को लेकर, लेकिन भाई लोगों की अदालत में, अंडरवर्ल्ड की अदालत में केस मिनटों और घंटों में तय किए जाते थे। कुछ दिनों में ही मामले साफ़ हो जाते थे और फैसला हो जाता था और दोनों पार्टियां जो वहाँ पहुँचती थी इस बात को तस्लीम भी करती थी और मानती भी थी। जो फैसला अंडरवर्ल्ड की अदालत में होता था वो भी माना जाता था। ये भी एक हिस्ट्री है।
देखा गया है कि काफ़ी लोग जो हैं अपने मसलों को लेके आते थे, लेकिन कुछ-कुछ ऐसा भी होता था कि पुलिस उसमें दखल अंदाजी देती थी।
पुलिस ने अक्सर दखल भी दिया है और उसमें केस भी लिए, लेकिन वो इतने चले नहीं और ना पुलिस उसमें कामयाब रही। लोग अपने मसले हल करने के लिए, अपनी बातें हल करवा, करवाने के लिए लोगों के पास जाते रहे और अदालतें इसमें पीछे रहीं, जबकि अंडरवर्ल्ड की अदालतें इसमें आगे रहीं और इस फैसले को लोग मानते भी थे।
आज अंडरवर्ल्ड की छवि किस तरीके की है, लोग किस तरीके से उन्हें देखते हैं?
देखिए, हम उस तरफ चलें जहाँ से शुरुआत हुई, जैसे कि पठान गैंग। हम पठान गैंग को लेकर अगर चलते हैं तो सबसे पहले नाम आता है करीम लाला का। करीम लाला एक मोतबर नाम था अंडरवर्ल्ड में भी और लोगों के दिलों में भी।
और उनके साथ जो लोग थे, उनके साथ जो काम करने वाले थे, उन्होंने इस मामले को खूनी बना दिया और इस तरह से ये अंडरवर्ल्ड चला कि लोग इनके नाम से घबराने लगे। हम अगर एक नाम ले लें समद खान का, सबसे पहले समद खान का नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ कि समद खान ने एक नहीं कई लोगों को मौत के घाट उतारा। इनमें अजीज़ दिलीप, उनके दोनों लड़के दिलीप और मजीद दिलीप थे। उनके कत्ल के कत्ल के लिए इंतकाम के तौर पर सिक्का नगर वीपी रोड के पुलिस स्टेशन के बिल्कुल करीब एक इमारत में समद खान का भी मर्डर हुआ। बताया तो ये भी जाता है कि समद खान हर वक्त ब्लड बुलेट प्रूफ जैकेट पहनता था, उसकी वजह से उसकी जान बची रहती थी। लेकिन उस दिन इत्तेफाक ये हुआ कि कातिल भी इस बारे में जानते हैं थे कि वो बुलेट प्रूफ जैकेट पहनता है। इसके लिए उन्होंने गोलियां जो चलाई तो उसके चेहरे पर चलाई, चार गोलियां उसके चेहरे पर लगी थी। समद खान ने एक और गलती की, जब सीराग होटल में सिर्फ नाम की गलती की वजह से एक बिजनेसमैन को उसने मार डाला। तो ये वाक़यात हैं इस तरह के। जिस वक्त उसका मर्डर हुआ, सिक्का नगर से उसकी बॉडी को जे जे हॉस्पिटल ले जाया गया, तो समझ लो उसके चाहने वालों का इतना हुजूम था, इतनी भीड़ थी कि बताया नहीं जा सकता। और उस भीड़ में सिर्फ आम लोग ही नहीं बल्कि बहुत ख़ास लोग भी थे। जिस तरह से आप समझ लें कि उस भीड़ में एमएलए जैसे लोग भी थे,
पॉलिटिशियन जिसे कहते हैं।
बिल्कुल। तो ये हाल है।
समद खान किस जगह से ताल्लुक़ रखते थे?
समद खान का ताल्लुक डोंगरी से था। डोंगरी से ही उन्होंने अपना करियर शुरू किया और दादागिरी की शुरुआत भी उन्होंने डोंगरी इलाके से ही की थी।
तो क्या लोगों को फ़ायदा नहीं पहुंचाते थे वो?
देखिए, ये इस तरह से मामले हैं, कहीं लोगों को फ़ायदा पहुंचाना और कहीं पैसों के लिए किसी का मर्डर कर देना और पैसों के लिए किसी भी काम को, चाहे वो कानूनी हो या गैर कानूनी कर लेना।
इनकी गैंग का कोई नाम था?
इनके गैंग को आमतौर पर पठान गैंग के नाम से याद किया जाता था और पठान गैंग के नाम से ये मशहूर भी हुए। और पठान गैंग का ताल्लुक डोंगरी से लेकर कमाठीपुरा की पांचवी गली स्टेबल स्ट्रीट तक था।
आगे क्या कहना चाहेंगे समद खान के बारे में कि आगे किस तरीके से उनका जो है ये दबदबा जो था किस तरीके से रहा?
देखिए, दबदबा तो उनका काफ़ी रहा, लेकिन मैं बात कर रहा था उनके मारे जाने की, ये किस तरह से कातिलों ने उन पर हमला किया, किस तरह वो मारे गए और किस तरह से लोग, लोगों की भीड़ उनको देखने के लिए जमा हुई।
जी। हमला किया। जमा
तो सवाल ये था कि पुलिस भी उस कमरे में उसको भी जाने की इजाज़त नहीं थी जहाँ पर समद खान की बॉडी रखी हुई थी। जय हॉस्पिटल की ये बात है। और जिस वक्त उनको दफनाने के लिए जनाजा निकला तो उस जनाजे पे काफ़ी लंबे लंबे बांस बंधवाए गए थे ताकि लोगों को कंधा देने में आसानी हो। तो सवाल ये है कि इस तरह के लोगों के लिए इतना एहतमाम के कंधा देने के लिए हर कोई बेचैन नज़र आ रहा था। और आज भी अगर आप नारियल बाड़ी कब्रिस्तान में जाकर देखेंगे तो उनके नाम का एक कुतबा लगा हुआ है जिस पर लिखा है शहीद समद खान।
अच्छा, तो वो शहीद थे? आपको क्या लगता है?
सवाल फिर यही खड़ा हो जाता है कि आखिर उन लोगों को जिन्होंने कत्ल किए, खून किए और उनको शहीद का दर्जा देना कहाँ तक मुनासिब है।
मेरा एक सवाल है आजी साहब, देखा गया है कि अंडरवर्ल्ड के लोग जब इस तरीके के लोगों के साथ जुल्म करते हैं उस वक्त पुलिस कहाँ जाती है?
देखिए, पुलिस तो अपना काम करती है, हम ये नहीं कह सकते कि पुलिस ने कहीं भी चूक दिखाई हो।
जी।
ये ज़रूर है कि कुछ लोग पुलिस के भी लोग मिले हुए होते हैं UNDERWORLD के लोगों से, वरना UNDERWORLD इतनी ताकत के साथ कभी नहीं उभर सकते।
जी।
अगर हम बात करें पठान गैंग के एक और शख्स की या एक और दादा की जिनका नाम था आलमज़ेब।
आलम से।
आलमज़ेब को पुलिस ने सूरत में उन्नीस सौ पिचासी में गोली मार दी।
हम्म।
तीस सितंबर का दिन था जिस दिन ये वाक़या हुआ।
इनके ऊपर क्या क्या चार्ज थे?
उनके ऊपर मर्डर थे, अटेम्प्ट टू मर्डर थे और हफ्ता वसूली के केसेस थे। लेकिन आलमज़ेब की खबर, मारे जाने की खबर जब बम्बई पहुंची तो पांचवी गली में जैसे हंगामा हो गया। लोग ये समझने के लिए तैयार नहीं थे कि आलमज़ेब मारा गया।
मारा गया। जी।
शायद इसकी वजह यह थी कि उन्नीस सौ इक्यासी में जो दंगे हुए थे उस वक्त में आलमज़ेब ने काफ़ी मदद की थी लोगों की।
वो दंगे किस बारे में थे? एक तो दंगे सिख सिख्स में हुए थे, सिख लोगों के, और एक दंगे हिंदू मुस्लिम के हुए। तो किस, कौन से दंगे के बारे में बात कर रहे हैं?
देखिए, जो सिख दंगे हुए थे वो 1984 में हुए और ये जो मैं बात कर रहा हूँ वो उन्नीस सौ इक्यासी, नाइनटीन एटी वन की है।
जी। इक्यासी की बात। जी।
जब हिंदू मुसलमान के दंगे हुए, कमाटीपुरा अफेक्टेड हुआ, इसमें आलमज़ेब ने काफ़ी काम किया था और मुसलमानों को मदद पहुंचाई थी।
जी। जी।
उसमें भी कई लोग मारे गए थे, उसमें भी कई चार्ज आलमज़ेब पर लगे थे और यही वजह थी कि आलमज़ेब को बम्बई छोड़कर गुजरात भागना पड़ा था और सूरत में पनाह लेनी पड़ी थी। तो उसके मारे जाने के बाद में कुछ इस तरह से माहौल बना कि लाउड स्पीकर पर उसका अनाउंस हुआ, खबरें पहुंचाई गई, बताया गया लाउड स्पीकर पर कि इतने बजे मैयत आएगी, इतने बजे मैयत जाएगी, जैसे कि वो कोई बहुत बड़ा लीडर था या बहुत बड़ा कोई कार्यकर्ता था। तो ये हैरत अंगेज़ बात है कि उनके लोगों ने, आलमज़ेब के लोगों ने मोमबत्तियाँ और अगरबत्तियाँ यहाँ जलाई इस्तेबल स्ट्रीट में, कमाटीपुरा पाँचवीं गली में। और उसके बाद में एक ग्रुप ऐसा भी था जिसने ये कसम खाई कि हम आलमज़ेब की मौत का बदला लेंगे।
कौन सा वो ग्रुप था?
हाँ, ये बात बड़ी काम की है। वो ग्रुप ऐसा ग्रुप था कि जो अपनी जान पर खेलकर उन लोगों को मारना चाहता था या उन पुलिस वालों की जान लेना चाहता था जो आलमज़ेब एनकाउंटर में लिप्त थे, मुलव्विस थे या जिन्होंने आलमज़ेब का एनकाउंटर किया था।
एनकाउंटर किया। जी। जी।
और ये इत्तेफाक की बात है कि जब वो ग्रुप, जब वो दस्ता, जब वो लोग एक ट्रेन के ज़रिए बॉम्बे से सूरत जा रहे थे तो पुलिस ने उनको गिरफ़्तार कर लिया और ये मामला वहाँ दब कर रह गया।
जी। ठंडा हो गया। दब के रहेगी आगे बढ़ा ही नहीं वो।
जी।
तो पिछले 1981 से और आज 2022 में क्या आप फ़र्क देखेंगे?
देखिए, आज तो अंडरवर्ल्ड है ही नहीं, अगर हम ये कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा। ना डी का, ना आज डी कंपनी है, ना बाबू रेशम की अरुण गवली कंपनी की कोई कंपनी है।
आज आज किसका दबदबा है?
आज तो सारे मामले ही ख़त्म हो गए हैं। तो मैं जो बात कर रहा था कि किस तरह से आलमज़ेब को लेके यहाँ से कब्रिस्तान तक लेके ले जाया गया।
काफ़ी हुजूम था।
बम्बई और गुजरात के मुसलमान आलमज़ेब की इस मौत पर आँसू बहा रहे थे। इस तरह के बड़े बड़े होर्डिंग्स और बड़े बड़े बोर्ड कमाटीपुरा पांचवी गली के आसपास लगाए गए थे।
जी जी।
तो ये बातें हैं। तो आज तो अंडरवर्ल्ड नहीं है, लेकिन आज भी अंडरवर्ल्ड के नाम पर पैसों की वसूली, हफ्ता वसूली ज़रूर होती है। कभी दाऊद के नाम पर, कभी छोटा राजन के नाम पर, तो कभी अश्विन नाइक के नाम पर।
तो ये थे हमारे साथ शराफत खान साहब, जिन्होंने अंडरवर्ल्ड के बारे में पुरानी से लेके नई तक सारी बातें बताई हैं। अब देखना यह है कि हमारे जो हिंदुस्तान के अवाम है किस तरीके से चलती है, अंडरवर्ल्ड को लेके चलती है या वो पुलिस का सहयोग लेती है अगर उन्हें कोई तकलीफ होती है। Bombay press के साथ मकसूद शेख।
Bombay press को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए तेज़ ताज़ा खबरों के लिए।